हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप जो File Manager की कोई आप सॉन्ग डाउनलोड करते हो तो इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप उसे Ringtone में कैसे set कर सकते हो। इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं, तो आप वीडियो को पूरा वॉच करिएगा। चलिए आपको बताते हैं कैसे आपको क्या प्रोसेस करना होगा। तो इसके लिए ऑलरेडी अपने सेटिंग को आप ओपन कर लेना है। तो चलिए अपने मोबाइल को सेटिंग को हम यहाँ से ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद आप में कुछ इस तरह का ऑप्शन आप में देखने को मिल जाएगा। तो इसके बाद आपको यहाँ पर नेचर स्वाइप करना है। इसके बाद आपको यहाँ पर साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन हो रहा है, तो इस वाले ऑप्शन पर आपको डायरेक्टली क्लिक करना होगा। चलिए इस पर हमने क्लिक करते हैं। अगर आप अदर कंपनी के मोबाइल यूज करते होगे तो आप में कुछ ऊपर नीचे आपको ये ऑप्शन देखने को मिल सकता है। तो क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं इस तरह का ऑप्शन आप में देखने को मिल जाएगा। तो इसके बाद आपको यहाँ पर Ringtone का ऑप्शन शो रहा है, तो इस वाले ऑप्शन पर आपको डायरेक्टली क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद आपको File Manager की सॉन्ग लगाने के लिए आपको यहाँ पर देख सकते हैं आप में यहाँ पर ऑप्शन शो रहा है चूज लोकल Ringtone का ऑप्शन। तो इस वाले ऑप्शन पर आप डायरेक्टली जब क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आप में इस तरह का ऑप्शन आप में देखने को मिल जाएगा। तो इसके बाद आपको यहाँ पर File Manager के जो भी सॉन्ग आप डाउनलोड किए होंगे यहाँ पर क्लिक करेंगे तो वह सॉन्ग आपके यहाँ पर दिखने लगेगी। तो हमने देख सकते हैं हमने एक ही सॉन्ग यहाँ पर डाउनलोड की है File Manager में। तो देख सकते हैं इसके Ringtone लगाने के लिए आपको करना क्या होगा, आपको यहाँ पर देख सकते हैं इस फिलअप वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। इसके बाद आपको यहाँ पर देख सकते हो ओके का ऑप्शन आप में शो रहा है, तो इस वाले ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे तो आपकी जो ये Ringtone लग जाएगी। तो वैसे ही आप Ringtone लगा सकते हो File Manager की। तो यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। धन्यवाद।